सो नाउ यहाँ बोर्ड मीटिंग का आउटकम आ चुका है, रिजल्ट आ चुके हैं और आपका यहाँ पर डिविडेंड, interim dividend यहाँ पर अनाउंस हुआ है। इसका मतलब आपको आगे और भी डिविडेंड मिल सकता है किसी भी क्वार्टर में, यानी कि अभी Q1 में मिल रहा है, ये interim dividend है, 36 पैसे पर शेयर पर आपको डिविडेंड दिया है। यानी कि अगर आपके पास 100 शेयर हैं Trident के तो आपको 36 रुपए आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे। और अब रिजल्ट देखते हैं तो रिजल्ट कैसे है, तो देखिए नंबर्स यहाँ पर जो है यहाँ पर आपके मिलियंस में दिए हैं, रुपी मिलियंस में। मैं इन नंबर्स को करोड़ में कन्वर्ट करके आपको बता रहा हूँ। तो ये आपके 2021 जून का रिजल्ट है और ये अभी का रिजल्ट है लेटेस्ट, और ये आपका मार्च यानी Q4 का रिजल्ट है। अब यहाँ पर देखते हैं कि नेट सेल यानी कि टोटल इनकम जो है वो पिछले साल जून 2021 में कैसी थी, तो 1480 करोड़ की नेट सेल थी, जो कि बढ़कर अब इस क्वार्टर में सोलह सौ इकहत्तर करोड़ की, सोलह सौ इकहत्तर करोड़ की यहाँ पर नेट सेल पहुंच गई है। तो quarter on year on year quarter में यहाँ पर जंप देखने को मिला है। और यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करेंगे तो यहाँ पर एक मिस हमको देखने को मिला है, अठारह सौ तिरपन करोड़ से घटकर 1671 करोड़ रुपए की टोटल इनकम यहाँ पर निकल के आई, यानी कि नेट सेल निकल के आए। तो ईयर ऑन ईयर क्वार्टर तो बहुत बेहतरीन है, quarter on quarter net sale में गिरावट हमको देखने को मिली है, वो भी अच्छी खासी। और अभी प्रॉफिट देखते हैं तो प्रॉफिट में यहाँ पर आफ्टर टैक्स, और ये प्रॉफिट आपका रहा है पिछले 2021 में प्रॉफिट था आपका 203 करोड़ 50 लाख रुपए का, जो कि अब घटकर 123 करोड़ रुपए का यहाँ पर प्रॉफिट निकल कर आया है। और अगर हमें ये यहाँ पर ईयर ऑन ईयर क्वार्टर पर बेसिस पर बहुत ख़राब ये प्रदर्शन हुआ है, प्रॉफिटेबिलिटी में बहुत तेज गिरावट हमको देखने को मिली है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो 173 करोड़ से घटकर 123 करोड़ निकल के आया है। तो यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी खराब है और ईयर ऑन ईयर क्वार्टर तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर दिक्कत में प्रॉफिट आ चुके हैं। प्रॉफिट के फिगर यहाँ पर काफ़ी दिक्कत भरे हैं। ये देख लेते हैं कि ये क्यों हुआ है प्रॉफिट में इतना। तो यहाँ पर एक्सपेंसेस, यहाँ पर टोटल एक्सपेंसेस जो है वो देखते हैं। टोटल एक्सपेंसेस भी बहुत ज़्यादा नहीं बढ़े हैं, 150 करोड़ का ही एक्सपेंस हमें देखने को मिला है। और यहाँ पर अगर हम अभी देखें तो पिछले साल 120 करोड़ रुपए के टोटल खर्चे थे, जो कि अब इस वक्त बढ़कर 150 करोड़ पहुंच गए। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो 161 करोड़ से घटे हैं एक्सपेंसेस, 150 करोड़ निकल के आया। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर खर्चे कम हुए, लेकिन year on year quarter basis पर खर्चे बढ़े हैं। लेकिन खर्चा बहुत ज्यादा बढ़ गया हो ऐसा नहीं है, 30 करोड़ का ही हमें एक डिफरेंस निकल के आया है। तो ओवरऑल यहाँ पर रिजल्ट है क्वार्टरली यहाँ पर Q1 के डाउन है, प्रॉफिटेबिलिटी में बहुत ज़्यादा हमको वीक दिखाई दे रहे हैं ये रिजल्ट, और ये थोड़ा से यहाँ पर मार्केट पर इम्पैक्ट करेगा, मार्केट इस स्टॉक पर रिएक्ट करेगा कल के दिन। तो अभी हमें Trident के रिजल्ट से समझ में आ गया कि प्रॉफिटेबिलिटी पर बहुत भारी दबाव हमको देखने को मिला है और इसका इम्पैक्ट जो है वो कल हमको देखने को मिलेगा शेयर प्राइस पर। अब वो इम्पैक्ट कैसा होगा, पॉजिटिव होगा या ठहराव होगा या फिर तेज यहाँ पर जो है एक डाउन साइड हमको देखने को मिलेगी इस स्टॉक में। लेकिन उससे पहले टेक्निकल क्या बोलते हैं ये समझ लेते हैं। तो आपका ऑलरेडी स्टॉक जो है वो आरएसआई देख लीजिए, CCI, William, money flow index, चारों के चारों इंडिकेटर ये कह रहे हैं कि आपका स्टॉक न्यूट्रल जोन में है, यानी कि ना तो स्टॉक के अंदर ओवर बाउट जोन में अभी बैठा है ना ही ओवर सोल्ड में, सीधे सीधे उस जगह पर बैठा है कि भैया न्यूट्रल है, अब आप मुझे किधर की ओर भी लेके जाओ। तो कल स्टॉक का रिएक्शन ही हमें पता चलेगा कि स्टॉक किस डायरेक्शन में जाने वाला है, अप या डाउन। और यहाँ पर स्टॉक की मार्केट कैप है यहाँ पर है बीस हजार दो सौ छप्पन करोड़ रुपए की है, जो कि घट गई है, बत्तीस हजार करोड़ से घटकर इतनी रह गई है वैल्यूएशन। और अभी भी अगर फंडामेंटली अगर हम देखें तो थोड़ा सा महंगा अभीपन आने वाला है, क्योंकि यहाँ पर प्रॉफिटेबिलिटी पर दबाव हमको देखने को मिला है, यानी कि आपके पी रेशियो कल बढ़ जाएगा Trident का, और ईपीएस यहाँ पर जो है घटने वाला है, क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी में बहुत तेज दबाव हमको देखने को मिला है, इसीलिए आपका ईपीएस घटने वाला है। ईपीएस घट चुका है ऑलरेडी, यहाँ पर नंबर आना बाकी है, तो आपका ईपीएस घट गया है, आपका पी रेशियो बढ़ गया है, स्टॉक फंडामेंटली और थोड़ा सा महंगा हो गया है इंडस्ट्री पी के कंपैरिजन। आपके बुक वैल्यू पर शेयर थोड़ी सी डाउन आई है। अभी हम चार्ट पर देखें तो इंपैक्ट देखिए चार्ट पर यहाँ पर जो है आपका सपोर्ट दो जगह पर है, एक तो पैंतीस रुपए पर, दूसरा आपका तैंतीस रुपए पर, क्योंकि इसे यही दो लेवल हैं जहां से इसने सपोर्ट ले लेके स्टॉक थर्टी नाइन फोर्टी के आसपास गया है। तो अभी अगर इसमें तेज मेजर ब्रेकडाउन अगर देखने को मिल, मिले तो यहाँ पर जो है ये दो, दो लेवल हैं, यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा ये स्टॉक। और यहाँ पर एक चीज़ देखने वाली होगी कि यहाँ पर सत्तर रुपए से पैंतीस, माफ़ कीजिएगा, सत्तर रुपए से यहाँ पर जो है स्टॉक रह गया चालीस रुपए की समथिंग, और ये एक काफ़ी बड़ा यहाँ पर जो है एक, एक, एक डाउन साइड हमें जो स्टॉक में देखने को मिली है। क्या ये रिजल्ट जो है वो फैक्टर इन होंगे या नहीं होंगे, ये हमें कल मार्केट बताए, क्योंकि अभी से सारी चीज़ें तय कर लेना ये एक गलत बात होगी। तो मार्केट जिस तरफ ले जाएगा वही देखना होगा, लेकिन अभी स्टॉक जो है वो आपका न्यूट्रल पोजीशन में है। कल आपका जो भी होगा वो तेज रिएक्शन हमको देखने को मिलेगा Trident के शेयर में। तो हो सकता है कि ये यहाँ पर जो है आपका एक कंसोलिडेट मोड में चला जाए ये स्टॉक, और यहाँ पर कुछ ना करे, ज़्यादा गिरावट ना हो, क्योंकि ऑलरेडी ये स्टॉक सत्तर रुपये से गिरा हुआ है, चालीस रुपये पर आ चुका है। इवन यहाँ पर जो है काफ़ी डाउन चला गया था, तीस रुपये की समथिंग के आसपास, तो बत्तीस रुपये के आसपास चला गया था ये स्टॉक। तो यहाँ पर जो है अभी जो थोड़ी सी ठहराव हमको देखने को मिला वो मार्केट की वजह से, लेकिन कल देखना होगा। और यहाँ पर अगर ये रिजल्ट में फैक्टर ऑलरेडी नहीं होगा तो फिर यहाँ पर प्रॉब्लम बढ़ेगी। तो उम्मीद है आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। अगर आपको इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है, कुछ बताना है, कुछ कहना है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और आप दीजिए मुझे इजाज़त। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।